स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। मैडम का व्लॉग देखा मैंने एंड मैं हैरान हूँ कि दो तीन व्लॉग से वो कार पे ही व्लॉग को खींचे जा रही है। मुझे लगा था फर्स्ट टाइम मदर है और बहुत बिजी है। आप लोगों को याद होगा मैडम एक टाइम पे इतनी बिजी थी कि जब जनाब ने कहा मैडम बच्चे को भूख लगी है, फीड करा दीजिए मैडम मैडम, तो फिर उसके बाद जो मैडम है वो निकल के आई, टावल में बाल बांध रखे थे और कहती हैं <laughs> मैंने तो अभी भी कंडीशनर नहीं धोया, <laughs> मुझे तो वक्त ही नहीं मिलता। तो फिर इसका वक्त कैसे मिल जाता है, मुझे ये समझ नहीं आ रहा। नहीं नहीं, मैडम ने कहा था यस गाइस मुझे सब कुछ खुद करना पसंद है, यस यस। तो मुझे ये था ना कि वो सब कुछ खुद करती हैं, बच्चे को ऐसे अपने सीने से लगा के रखती हैं, अलग नहीं करना और उसको कभी नीचे वाले घर में दे के नहीं आना दादी के पास। तो मैं वही सोच रही थी कि जब सब कुछ खुद करना है, बेचारी कंडीशनर बालों में से धो नहीं पा रही थी उस दिन, तो अब इसका वक्त कैसे निकल जाता है मुझे ये समझ नहीं आता। यस यस मैं तो क्रिएटिव हूँ ना गाइस, मैं सब कुछ हाथ से बनाऊंगी, चाहे ये बना बनाया मुझे मिल जाता है गाइस, पर मैं गोटा पट्टी पे फिर भी हज़ारों खर्च दूंगी, पर बने बनाए पेंटिंग पे नहीं गाइस। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं रिपीट टेलीकास्ट देख रही हूँ कि जो मैडम नाइफ डॉल और अपने पहले बेटे मतलब अपने मैन चाइल्ड के साथ करती थी, वही इस बच्चे के साथ कर रही हैं। बचपन से हर चीज़ मैडम हाथों से बनाएंगी। आपको मैं लिख के दे दूँ, बच्चे का बैग भी जो स्कूल बैग होगा ना, वही अपने हाथों से बनाएंगी, उसमें गोटा पट्टी लगाएंगी और सितारों से चमकता हुआ फैब्रिक लेके आएंगी ईश्वर कलेक्शन से। और अगर ऐसा ना हो तो नाम बदल दीजिएगा, मेरा नहीं अमील भाई का, मेरा क्यों बदलना है। अच्छा जोक्स अपार्ट, मैं आप लोगों को बता दूं जिनको ना पता हो, अगर आपने मेरी रील नहीं देखी तो नहीं पता होगा, अगर देख लिए तो पता लग गया होगा कि इस बार भी मैडम चली गई थी अपने बच्चे को लेके जनाब पे नज़र रखने। नहीं नहीं, मेरा मतलब है कि जनाब की परफॉर्मेंस पे नज़र रखने, उस पर फीडबैक देने। आप लोगों को क्या लगा मैं किसी इनसिक्योरिटी या मैडम की किसी कर्मा की बात कर रही हूँ? नहीं नहीं, मैडम तो बिल्कुल हमारी एकदम सीधी सादी सी हैं। वो तो उनके अराउंड के लोग जो वो कहती आई है ब्लैक पैच बनते रहे। हमारी मैडम को दुनिया की समझ ही कहाँ है गाइस। अच्छा एक चीज़ मुझे समझ में आ गई है, जो जनाब की लेटेस्ट परफॉर्मेंस में कॉस्ट्यूम दिख रही है ना, अम, आजकल एक प्रोमो सर्कुलेट हो रहा है, जनाब की रील्स सर्कुलेट हो रही हैं, तो वो जो आउटफिट उन्होंने पहनी हुई है फॉर his upcoming performance, उसमें वो जो कपड़े पहने हुए उन पे ना बहुत सारे पेंट के दाग थे। तो अब मैं समझ गई, बेसिकली मैडम सेट पे आई थी जनाब को कपड़े देने के लिए। वो यस यस जनाब मैंने तैयार कर दी है आपके लिए कॉस्ट्यूम्स। तो जब मैडम पेंट कर रही थी तो आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया होगा, मुझे लगता है सबसे पहले जनाब की कॉस्ट्यूम को नीचे बिछाया होगा और उसके ऊपर कार रखी होगी और फिर पेंट करा गाइस। जी हाँ, मैडम कुछ कहे और जनाब ना माने तो बस जो कपड़ों पे दाग आए जनाब ने एज it is पहन लिया। मैडम कैसा लग रहा हूँ मैं, बिल्कुल लग रहा हूँ ना एकदम आवारा एकदम। यस यस, मैंने बोला था ना, मैंने बोला था ना कि जनाब दुनिया बेवकूफ़ वापस बन जाएगी। देखो आपको वोट करके बचा लिया। वैसे एक बात है, चाहे आप कितना भी बुरा परफॉर्मेंस कर लो, अब तो अनफेयर होने का ज़माना हो गया है। लोग वोट करते हैं because for them vlogs में वो ये दिखाते हैं that he is an ideal father, an ideal son, an ideal husband, but he is not a dancer, he did not dance well. वो किसी के लिए मैटर नहीं रखता। ये अगर ये व्लॉगिंग का कॉम्पिटिशन था तो सौरभ जोशी को, फ्लाइंग बीस्ट को बुलाना था, रितु राठी आती है ना। तो डांस रियलिटी शो है, डांस के बेसिस पे इनको जज करना चाहिए, ना ही इनके व्लॉग्स के बेसिस पे जो कि झूठे हैं, जो कि हिपोक्रेसी से भरे हुए हैं। और खैर अगर व्लॉगिंग की बात भी की जाए तो ये लोग तो हर हद पार कर चुके हैं। 90% अपने व्लॉग्स को खींचते हैं बच्चे के ऊपर। और अल्टीमेटली जो भी कुछ हो, व्लॉग्स के बेसिस पे इनको वोट देना ब्लाइंड तरीके से बंद करना चाहिए लोगों को। आप कितने भी बड़े फ़ैन हो, you can not ignore the fact कि इसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी। अब अच्छी हो या ना हो मुझे नहीं पता, बट जिसकी परफॉर्मेंस ही ख़राब है उसके सामने आप किसी और को निकाल दो। As per speculation Aamir Ali out हुए हैं जिनका लोएस्ट स्कोर भी नहीं था। उसके बाद भी जनाब, जनाब को आउट क्या करना था भैया, कैसे कर सकते हैं? इनको तो लिया ही गया है इस वजह से बिकॉज इनका रीच सोशल मीडिया पे बहुत अच्छा है, तो इनको आउट नहीं करेंगे जल्दी, जब तक कि या तो जनाब खुद ही क्विट ना कर दें या फिर उनके लप्पू से टैंट्रम्स जो हैं वो अनबेरेबल ना हो जाए। मैडम देखो मैंने कपिंग कराई है, मेरे पैर नहीं मुड़ रहा था, मेरा हाथ नहीं मुड़ रहा था, वैसे मैं बड़ा जिम जाता था बट मैं हाफ हाफ के थक जाता हूँ मैडम, मुझसे नहीं हो रहा, आज मैं नहीं जा रहा, कल मैं नहीं जा रहा मैडम। एक चीज़ मुझे बताइए आप सब लोग, उर्वशी ढोलकिया जी की एज आप सबको पता ही होगी। She is a mother of two sons, she is 45 and yet her performance, recent performance in the last episode of Jhalak was absolutely electric. Hand movement से लेके लेग मूवमेंट तक परफेक्ट था, एक एक पॉस्चर ऑन पॉइंट था। ये सब कुछ उनकी डांस परफॉर्मेंस में हमें दिखा। इसके बावजूद कि उनके पैर में चोट लगी हुई थी, उनका पैर कटा हुआ था, आप लोग देख सकते हैं आफ्टर द परफॉर्मेंस वो उठ नहीं पा रही थी, पर परफॉर्मेंस के दौरान चोट के बारे में किसी को महसूस भी नहीं होने दिया। उर्वशी ढोलकिया जी ने प्रूव करा है that age is just a number, वरना कोई कोई लप्पू तो कम उम्र में भी ऐसे दिखाते हैं कि जैसे कितनी उम्र हो चुकी है। और उनकी सो कॉल्ड मम्मी जैसी वाइफ बैठ के बहुत मेहनत करता है मेरा जनाब, हाय बेचारा हो मेरा बच्चा, और सिर पे हाथ फेरती रहती हैं। सबसे इरिटेटिंग बात मुझे वो लगती है कि जैसे पता नहीं कौन से पहाड़ तोड़ के आया है, जिसकी वजह से बेचारा सेट का खाना भी नहीं खा पा रहा। पता है आप लोगों को, ये बड़ा ही स्पेशल है, इसके लिए घर से खाना आता है। ये बेचारा सुबह पैक करके भी नहीं जा सकता। इसकी जो मैडम है ना, वो मैडम पैक करके ले जाती हैं। जी हाँ, बच्चे को लेके, बच्चे को अच्छा खासा सफ़र पार करवा के, एग्जर्ट करा के मैडम लेके जाती है, ताकि अपने बड़े बच्चे के पास वो खाना लेके जाएं और अपने मैन चाइल्ड को अपने हाथों से बीच बीच में ब्रेक में खिलाएं परफॉर्मेंस के दिन। जी हाँ, क्योंकि जनाब ने अगर खाना नहीं चखा एक घंटे के अंदर तो मैडम को कुछ कुछ होने लगता है गाइस। इसलिए मैं चैनल वालों से हाथ जोड़ के प्रार्थना करूंगी कि मैडम, उनके बच्चे और उनकी मम्मी को एक वैन अलग से मुहैया कराई जाए ताकि वो वहीं पे रहें, और साथ में एक किचन भी दिया जाए जिसमें कम से कम 15 लीटर तेल, 10 किलो दूध, एक पूरी की पूरी बोरी चाय भर के, चाय तो मैं वैसे प्रोवाइड कर दूँगी, कोई टेंशन नहीं, वो मैं रोज़ करती हूँ अपने चैनल पे। और टाइम टू टाइम भरम दादा को भी वहाँ पे अलाउ किया जाए ताकि वो भी अपनी तरीके से वो जो तेल की तरी वाली सब्ज़ी बना के मैन चाइल्ड को हाथों से खिला सके। वैसे मैडम हमेशा अपनी मदर को लेके जाती हैं सेट पे, अब तो अम्मी जी वापस आ गई हैं। अब देखते हैं कि मैडम कितनी ज़्यादा आइडल बहू हैं, क्योंकि अगर इस बार अम्मी के लौटने के बाद भी अपनी मम्मा को वो लेके जाएंगी तो इस बात का तो समझ में आ ही जाएगा कि भैया कहने को आइडल बहू है, वरना इनका बस वन साइडेड ही चलता है। और बाकी इतना ज़रूर कहूँगी कि मैडम से ज़्यादा क्लेवर और कनिंग कोई नहीं हो सकता। अपने कमरे में बैठ के इन लॉस को बार बार, क्योंकि पता है मैडम को कि बार बार एपिसोड आएगा, इसी बात से पता लगा लीजिए कि जे डी जे के सीज़न में जनाब लास्ट एपिसोड तक या फिर सेकंड लास्ट तक रहने वाले हैं, क्योंकि मैडम ने लिविंग रूम में इतना बड़ा ह्यूज टीवी लगाया है। क्योंकि गाइस वो क्या है ना, रूम में बैठ के सब देखते हैं तो यहाँ पे आराम से बैठ के देख लेंगे गाइस। तो बेसिकली अपने रूम में किसी को घुसाना नहीं है, बाहर के बाहर टकरवा देना है। तो उसके लिए बेस्ट आइडिया वॉज कि बाहर टीवी लगाओ और बाहर के बाहर ही परिवार को रवाना कर दो, अंदर आएंगे नहीं, रूम फैलाएंगे नहीं। वैसे फैले हुए रूम को क्या फैलाना था मैडम, पर चलो एक और आपने स्टेप लिया, यस यस, और मैंने जनाब पे डाल दिया गाइस। वो क्या है ना, जो बात मैं डायरेक्टली नहीं कर सकती वो जनाब के थ्रू कर देती हूँ गाइस, किसी को क्या ही पता लगेगा। वैसे हमें पता लगे या ना लगे, इतना जरूर कहूँगी हम तो चलो जी टीवी ऑफ कर देते हैं और मैडम की हंसी से बच जाते हैं। वो जो बच्चा है वो बेचारा तो नींद में भी अपनी माँ की हंसी सुन के डर जाता होगा। उस दिन वो पेपराजी ने कहा, दीपिका जी कैसे हैं आप, कैसे आए यहाँ पे सेट पे? तो नॉर्मल आंसर देने के बजाय कहती है <laughs> मिलने आई हूँ। <laughs> मतलब उसमें हंसने की क्या बात थी? Is she okay? हर बात पे ऐसे बिना बात को क्या हंसना? आप नॉर्मल जवाब नहीं दे सकती क्या कि हाँ मैं मिलने आई हूँ, या फिर खाना, कहती मैं मिलने आई हूँ, मैं खाना देने आई हूँ। वो तो बहुत ही ऑकवर्ड था, जैसे खाना मिलता ही नहीं ना, बेचारा लप्पू भूखा रहता है सेट पे। बट वो मुझे एक्स्ट्रा हंसी इनकी कभी समझ नहीं आई है, पर शायद ये एक्स्ट्रा हंसी कहीं ना कहीं उस बात को कंफर्म करती है जो पहले भी मेरे एक सब्सक्राइबर ने comment किया था, तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो। वैसे कहना पड़ेगा कि गम देने वाले आज खुद ही गमगीन हो गए और जनाब के कपड़े लेटेस्ट परफॉर्मेंस में पेंट से रंगीन हो गए। आज के लिए इतना ही। That'll be all. Do like, share and subscribe to Aaj Ki Chaye. Thank you so much for tuning in to Aaj Ki Chaye podcast.